हलो फ्रेंट्स वेलकम बेक टो माई चैनल दो नॉर्ट इस ग्लेंग गल्स आज में निविया सॉफ्ट लाइट मॉस्टराइजर के ऊपर रिव्यू करूंगी आप देख सकते हो यह इसका सिंपल सा पैकेजिंग है और यह सिंपल सा एक वाइट कलर का प्लास्टिक तब में आ प्रेक्चरिंग यह निविया सॉफ्ट लाइट मॉस्टराइजर में विटमीन ए होता है आप सभी को मालूम है कि विटमीन ए हमारे स्कीन और हैर के लिए कितना हेलफफुल होता है विटमीन ए हमारे स्कीन को सॉफ्ट और सपल बनाने में बहुत ही मदद करता है और यह क्र यह बहुत ही light moisturizer है और फ्रेंज अभी तो winter भी आ रहा है winter में तो यह बहुत ही perfect होगा यह moisturizer और यह moisturizer आप लोगों को बिल्कुल भी heavy नहीं फिल कराएगा लेकिन जिन लोगों का skin थोड़ा oily है उन लोगों को यह moisturizer लगाने के समय थोड़ा थोड़ा सा sticky feel होगा लेकिन after 2-3 minutes यह आपकी skin पर easily absorb हो जाता है सैटल हो जाता है और sticky feel विल्कुल भी नहीं होता है और जहां तक availability की बात है यह market में easily available है मैंने इसे local store से खरीदा है अब चाहे तो इसे online भी purchase कर सकते हो और friends यह three sizes में आता है एक medium size एक large size और यह small size है मैंने small size खरीदा है क्यूंकि यह बहुत ही cute और handy है और travel friendly भी है यह ज़्यादा space नहीं लेगा अगर आप इसे travel करने के समय केरी करते हो तो friends अब देख सकते हो इसका अंदर यह इस तरह का एक seal होता है इसे खोल के हमें लगाना होता है यह इसका color और texture है यह ना जादा runny है ना जादा ठीक है इसका consistency medium consistency क्या है और इसका texture भी बहुत ही smooth है fragrance भी बहुत ही mild है friends मैं यह moisturizer हर रोज नहाने के बाद use करती हूँ लगभग मैंने इसे एक महीने use किया है यह moisturizer मेरे skin को बहुत ही soft smooth और सपल सिल्की बनाया है क्योंकि इसमें vitamin E है और यह मुझे बहुत ही अच्छा result दिया है यह moisturizer ने आप भी एक बार ट्राइ कर सकते हो इस moisturizer क friends यह था मेरा review अज इस Nivea soft light moisturizer के ऊपर अगर आपको यह मेरा review अच्छा लगा हो तो please friends मेरे वीडियो को like कीजिए share कीजिए और comment कीजिए और साथ में मेरे channel को subscribe कीजिए और साथ में दिया हुए bell icon को भी दबाएए ताकि आपको मेरे वीडियो को notification मिल जाए thank you friends मेरे वीडियो को देखने के लिए